आप लोगों का दोस्त विपन कुमार शर्मा तो मैंने आपको कहा था कि जब कोई चीज बिल्कुल शॉर हो जाएगी मैं तभी आपको बताऊंगा और सबसे पहले आपको बताऊंगा अगर आपने मुझे मेरे टेलिग्राम चैनल पर जॉइन नहीं किया है या फिर इंस्टाग्राम पर जॉइन नहीं हुए हूँ तो यार ये कुछ हैंडल्स हैं जिन पर आप जाकर सर्च कर सकते हो आप मेरे नए चैनल को भी फॉलो कर सकते हो एंगरी मास्टर जी जिसका लिंक जो है आपको दिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा You can also get connected to me on that particular place To Times India का बहुत ही बहुत ही नया एक article आया है जिसके अंदर साफ साफ इखा गया है काल जो आपका admitted card release होने वाला था वो admit card अब release नहीं होगा यानि the admit card that is going to be released on 27th of March Friday that is not releasing tomorrow but it is getting postpone and the new dates for the admit cards to be released is going to be announced on 14th April यानि 14 अपरेल को जब आपका lockdown period खतम होगा उस ताइम पर नए admit card की date आएगी ना कि admit card आएगे समझने की कोशिच करना यह बहुत important article है 14 अपरेल को lockdown के बाद आपकी नई date आएगी admit card तब भी नहीं आएगे समझ जीचे आपको date मिलती है कि दो हफते बाद admit card आएगे so your admit card release date will become 24th of April इस तरीके से तो अभी जो है इस पर काफी चीज़े होना बाकी है पहली बात ये कि we do not know that after lockdown period what we are going to expect क्योंकि लोग एक नंबर के बेवकोफ हैं अभी भी बाहर गुम रहे है so lockdown period के बाद कितना और time हमें लग सकता है इन चीजों से सुलजने में वो basically एक variable period है and we don't know कि lockdown के बाद और lockdown होगा या नहीं so they are not sure so अभी वो कोई particular date आपको नहीं बता रहे हैं they are only giving you an estimation की lockdown period खतम होने के बाद आपको हम एक probable date बताएंगे probable date जिस पर basically आपका admit card release हो सकता है since ये जो आपका admit card release होना था 27th of March को ये around आपका 17-18 दिन late हो चुका है यानि कि आपका exam जो है वो भी 15-20 दिन आगे जाने की probability यहाँ पर बन जाती है और lockdown period अगर और लंबा चलता है या फिर उसके बाद भी हमें थोड़ा recovery का time लगता है plus there are a lot of things that NTA need to do before examination examination से पहले काफी सारे preparations करनी होती है काफी सारे centers हैं जिनको रद किया जाएगा या फिर काफी और चीज़े हैं जो कि उन्हें करनी होंगी basically वो सारे जो processes हैं उनमें बहुत time लगता है around एक महिने का time NTA को चाहिए रहेगा so it is very very sure यह 99% यहाँ से guarantee हो जाती है कि यहाँ पर जो है basically आपका exam postpone होगा okay postpone तो होगा that is a surety लेकिन यहाँ पर यह है कि आपको 99% guarantee है कि 15 से 20 दिन का time मिलेगा और chances यह भी है कि आपको और जादा time मिल जाए because 2016 में आप सबको याद होगा the need was conducted in two different phases okay जब paper leak हो गया था first time पे तो second time जो need हुआ था वो 24th of July को हुआ था यानि जुलाई में paper conduct होने के बावजूद भी normal time पे अगर classes लग सकती है तो अब तो फिलाल time है यार ठीक टाक तरीके से चीजों को सुलजाने का तो अगर आपका जून में भी examination होता है तो भी आप लोगों के पास एक ample time schedule होगा अपने exam conduction के बाद यूनो बागी सारी चीजों को ठीक तरीके से करने का counselling वगेरा procedures में participate करने का तो जाहिड सी बात है यहाँ पर आप लोगों को अगर time मिला है तो इस time को बहतर तरीके से utilize करो मैं news थोड़ा आप लोगों के आगे पर देता हूँ जो नई dates है of NEET UG 2020 will be announced only after the lockdown period or it is going to be extended to some more days and according to the senior NTA official we will not be issuing the admit cards on March 27 27 को जो आने वाले थे वो admit cards अब नहीं आ रहे है new dates जो है of downloading admit cards will be issued later following the review on April 14 यानि April 14 पे जब lockdown period खतम होगा उसके बाद आपकी dates आएंगी new dates आएंगी exam की भी plus admit cards की भी उस time पर आपको बिलकुल short shot पता लग जाएगा बिलकुल short shot confirm हो जाएगा कि किस date पर आपका exam है लेकिन इसको postpone मान के ही चलो तयारी करो अपनी 3 माई के हिसाब से because that is going to be the best part अगर 3 माई तक आप रगड पीट के अपना पूरा syllabus पूरा कर देते हो तो मान के चलो जो आपका extra time आपको मिलेगा उसमें अगर आप बहुत अची practice करते हो बहुत अच्छा revision करते हो तो आपका selection आसानी से हो जाएगा second important thing मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ if you are a dropper just be very very curious for your preparation because the 12th class aspirants जो बहुत बहुत सही होते है अपनी preparation में उनकी 12th बहुत fresh है उनको 11th के लिए बहुत time मिल गया है so competition यहाँ पर increase होने वाला है and that is the practical truth वो आप लोग शायद analyze कर पा रहे हो जो मैं बोल रहा हूँ so 12th के बच्चे इस बार फोड़ने वाले हैं बहुत अच्छे तरीके से क्योंकि already उनमें energy level बहुत boosted up रहता है so droppers you know भाई pull up your socks and make sure that you give your best shot in this neat entrance examination बहुत सही competition इस बार होने वाला है और you know students को बहुत महनत करनी पड़ेगी और बहुत जादा time भी मिल गया है कोशिच ये करेगा कि बहुत अच्छे तरेके से आप लोग पढ़ाई करें कोई doubt होतो है नीचे comment section में पूछ सकते हो plus अगर मेरे से कोई help बन पड़ेगी I'll do that because I'm going to complete the syllabus before 20th of April जो मैंने आपसे बादा किया है तो आप इस channel को join भी कर सकते हो आप इस channel को subscribe कर सकते हो जिससे कि आपका biological syllabus मैं 20th April तक guarantee short shot complete करा दूँगा और अगर आप मेरी वीडियो में कई हर बात सुनते हो और याद कर लेते हो और अगर आप उसको समझ लेते हो ठीक से तो 320 marks आप आसानी से cross कर दोगे and since we are getting more time I'm going to prepare a lot of practice sessions as well काफी सारी चीज़े मैं भी अपने channel पर conduct कराने वाला हूँ तो उन सबसे आपको बहुत benefit होगा और आप एक बड़ा score biology में achieve कर सकते हैं plus inorganic chemistry की काफी सारे request आ रही है तो दोस्तों मैं आप से बस यही कहना चाहूँगा कि पहले biology हम लोग थोड़ा अच्छे से कर लेते हैं and after that जो भी time मिलेगा उसमें हम लोग आपके लिए inorganic chemistry के lectures भी लेकर आने वाले हैं तो यह मैं आप लोग को promise कर रहा हूँ तो यह मैं आप लोग को promise कर रहा हूँ so don't worry about that so thank you so much guys for watching this video and prepare well subscribe कर दीजे channel को like करो मत करो subscribe कर दो because it is very important for you guys to read it is for you know all the students जो की अभी coaching नहीं जा पा रहे हैं या फिर काफी सारे उनके पास problems है उन सब के लिए one shot lectures तयार हो रहे हैं काफी सारे detailed lectures तयार हो रहे हैं trick videos तयार हो रहे हैं so this channel is going to help you out in all possible ways in this period of lockdown make sure that you hit the bell icon as well thank you so much guys lots of love we'll catch you in the next video जिसमें हम पढने वाले हैं Cell Cycle and Cell Division